हेलो गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सभी लोग? काफी दिन हो गए थे तो मुझे लगा कि आज बैठते हैं और आप लोगों से कुछ बातें हों, ये सिखाने की जो प्रक्रिया है उसको थोड़ी सी आगे बढ़ाई जाए, आप लोगों को कुछ और ऐसी चीज़ें सिखाई जाएं जो मार्केट में सीख के आपको कहीं ना कहीं कुछ फायदा हो और अपनी लॉस को आप बचाएं, अपने आप को प्रॉफिटेबल बनाएं। तो <clears throat> उसी प्रक्रिया में मैंने देखा कि इनको क्या बताई जाए, तो काफ़ी मैंने आपके मेल खंगाले, उसमें मैंने देखा कि आप में से बहुत लोगों के डिमांड आ रहे थे कि सर ब्रेकआउट ट्रेड के बारे में हमें थोड़ी सी बताई जाए, ये क्या है, कैसे काम करता है। तो मुझे लगा कि इस पर चर्चा करनी चाहिए और आप लोग जब जानेंगे तो कहीं ना कहीं आपको फायदा होगा। और जिसका जो भी लाइव रिजल्ट है आप लोग शायद देख रहे होंगे कि क्या हो रहा है। और साथ ही साथ थोड़ी सी बास्केट पे भी चर्चा करेंगे कि वो क्या होता है, क्या उसकी साइकोलॉजी है और बाजार पे करेंगे। तो सबसे पहले हम आज जो बात करने वाले हैं वो स्टार्ट करेंगे मार्केट से, और मार्केट में बस निफ्टी को हम दिखाना चाहेंगे कि वो क्या करता है, उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे। तो निफ्टी की यहाँ पे आपको मैंने चार्ट शेयर कर दी है, जो कि आप देख सकते हैं कि एक मंथली टाइम फ्रेम की चार्ट है। अब इसमें करने का प्रयास क्या कर रहा है कि आप देखेंगे कि इसने डब्लू बनाकर आगे ब्रेकआउट तो ले लिया है, तो ये जो लेवल है एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, जो पिछले वीडियो में भी मैंने बताया है आपको। और साथ ही साथ एक चीज और यहाँ आप देखेंगे थोड़ा सा इस प्रकार से एक फ्लैग बनाने का भी प्रयास कर रहा है। तो ट्रेडिशनल पैटर्न में देखें तो एक फ्लैग यहाँ पे बन रहा है। अब हमें ये देखना है कि क्या इसके ऊपर मंथली क्लोजिंग कर पाती है। अगर ये फ्लैग के ऊपर मंथली क्लोजिंग कर जाता है तो एक फ्लैग का जो ये लेवल है उतना बड़ा मूवमेंट होने की संभावना है, जो काफी बड़ी हो सकती है। तो देखते हैं कि क्या करता है। ओवरऑल बेरिश नहीं है बाजार हायर टाइम फ्रेम पे, और जब तक इसके नीचे आकर मंथली क्लोज नहीं कर जाती है तब तक बेरिश नहीं होगी। जो आता है 18,840 का लेवल है, इसके नीचे मंथली क्लोजिंग चाहिए, कम से कम हाफ कैंडल की क्लोजिंग चाहिए। फुल हो जाए तो बहुत अच्छी है, लेकिन ऐसा दिख नहीं रहा है। और चूंकि आपको पता है कि हमारी ईयरली कैंडल और सिक्स मंथ में काफी बुलिश है, तो उसके बेस पे और एक दो महीने यहाँ पे करे और उसके बाद ब्रेकआउट ले ले, तो ऊपर की ओर ही ब्रेकआउट की ज्यादा संभावना है, नीचे की ओर कहीं से अभी फिलहाल नहीं दिख रहा है। जब होगा तो देखेंगे, ठीक है। उसके साथ आते हैं थोड़ा सा शॉर्टर टाइम में, और शॉर्टर टाइम में देखेंगे कि मल्टी टाइम रेजिस्टेंस के पास खड़ा है। जो रेजिस्टेंस इसका इस लेवल पे आता है, एक बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे और एक बार जस्ट यहाँ पे अभी खड़ा है। तो हम लोग ब्रेकआउट का वेट कर रहे हैं कि एक बार ये ब्रेकआउट हो जाए, और जैसे ही ब्रेकआउट हो जाएगी और एक कंफर्म हो जाएगा तो उसके बाद आगे की जर्नी इसमें स्टार्ट हो जाएगी ब्रेकआउट के बाद।
और वो काफी फास्ट हो सकती है, क्योंकि जब ये तीन बार ऐसे करके अगर ब्रेकआउट होता है तो काफी फास्ट मोमेंटम आती है। लेकिन जब तक इसके ऊपर क्लोज नहीं कर जाती है तब तक यहाँ पे कोई भी लॉन्ग की एग्रेसिव पोजीशन हम नहीं बनाएंगे। हम कोई hedge भी डिजाइन करते हैं या कुछ भी, तो ये प्रयास करेंगे कि एक रिस्क यहाँ पे लें, लेकिन जैसे ही इसके ऊपर निकलकर दो क्लोज कर जाता है तो फिर हम आगे की जर्नी स्टार्ट होगी और साथ ही साथ बोलिंजर बैंड ब्लास्ट भी हो जाएगी और बैंड ब्लास्ट होगी तो ऑफकोर्स मोमेंटम बड़ी आएगी, जो आप लोगों को पता है। ठीक है, तो बस इतना इसको ध्यान रखिएगा और ध्यान रखते हुए चलिएगा। या आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले हमने एक बार डिस्कस किया था कि डब्लू ना बना दे, और इसने डब्लू बना दिया था और डब्लू के ऊपर जब निकला तो प्राइस में काफी अच्छी मोमेंटम देखने को मिला है। तो ये कुल मिलाकर हमारी निफ्टी की स्थिति है और इसके जब ये रिएक्ट करेगी तो साथ साथ सारे इंडेक्स भी वैसे ही रिएक्ट करेंगे, थोड़ा सा कम और थोड़ा सा ज्यादा। तो ये आपको समझ लेनी है। अब एक चीज आपको समझना है, थोड़ा सा मैं डिस्कस करना चाहूंगा बास्केट के बारे में। आप लोग मार्केट में आते हो, नए लोग हो या पुराने लोग हो, और वो संघर्ष करते रहते हैं, लॉस करते रहते हैं, लगातार कुछ लोग लॉस कर रहे हैं और वो छोड़ते भी नहीं है, मार्केट को कोसते भी रहेंगे, छोड़ेंगे भी नहीं। मैं उनको कहना चाहूंगा कि अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप इक्विटी कैश की ओर मुड़िए, बास्केट में जाइए, बास्केट में ट्रेड करने का प्रयास कीजिए। बास्केट में सबसे बड़ा फायदा आपको ये होगा कि आपको पीस ऑफ माइंड हो, साथ ही साथ आपको लंबे समय तक होल्ड करने की भी क्षमता होगी। अगर आपने मान लो 10 से 15 stock का एक बास्केट बनाया है तो आपका stock अगर डाउन भी है तो आप उसको होल्ड करेंगे, अगर अच्छी stock है, आपने tecnical ठीक ठाक देखा है तो 3 से 4 महीने में फिर से ऊपर आ जाती है, आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बास्केट करने के बहुत सारे तरीके हैं। सिंपल तरीका है कि आप लो और जो जो stock बढ़िया प्रॉफिट देता जाए उससे अपना बुक किए और बाकी को उसी प्रकार बुक करते रहे। मतलब हम बुक करेंगे तो प्रॉफिट ही बुक करेंगे, लॉस बुक नहीं करेंगे। इसको हम बोलते हैं कि नो लॉस बास्केट, मतलब कि हमको बुक करना है तो सिर्फ प्रॉफिट, लॉस नहीं करना है, बुक लॉस को होल्ड करना है और वो कुछ दिनों में फिर से वापस प्रॉफिट में आ जाता है। एक आध stock ऐसे होंगे जिसमें आप स्टक हो जाएंगे तो 5-6 महीने का भी समय लग जाता है। लेकिन निफ्टी की जो साइकिल हमारी है मार्केट की, वो कहता है कि 1 ईयर में कहीं से भी गिरा हुआ प्राइस फिर से ऊपर आ जाता है। तो इसी बेस पे है कि हमारी अगर कोई बास्केट बनती भी है तो प्राइस को ऊपर आने की संभावना ज्यादा होगी। शर्त है कि कंपनियां का चुनाव जो करेंगे आप लोग, अच्छी कंपनियों का चुनाव करेंगे, ब्रेकआउट चार्ट को देखेंगे या कोई सपोर्ट के पास आ गया है चार्ट काफी तो उसको देखेंगे। मल्टीपल तरीके हैं, बट जो भी देखें मैं आपको एक समझाना चाहता हूं कि बास्केट काफी पीस ऑफ माइंड है और उसमें पैसा बनता है और बहुत आराम से बनता है। और आप लोगों में जो लोग भी उसे कर रहे हो, आप कमेंट करके बताना कि आप लोग पैसा बना रहे हो या नहीं बना रहे हो, क्योंकि आप लोग, मुझे पता है कि अगर आप बास्केट कर रहे हो तो आप पैसा बना रहे हो। ये एक ऐसी trading सिस्टम है ये जिसमें कि आपकी पूरी की पूरी कैपिटल पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई हो जाती है, आपका रिस्क कम हो जाता है, आप इक्विटी में होते हैं, आप मार्केट के साथ चलते हैं, इसमें जीरो होने की संभावना नहीं होती है। तो ये सबका फायदा, प्लस आप ना पाँच मिनट सोचते हैं, ना ही आप दो घंटे सोचते हैं, ना ही आप एक दिन सोचते हैं, आपका थिंकिंग ही होता है तीन महीने, चार महीने, छह महीने, इतने दिन तक मैं इसको देखूंगा। तो जैसे ही आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म आ जाते हैं trading में भी तो पैसा बनने लगता है। ठीक है, जितना आप हायर टाइम पे जाएंगे पैसा बनने की संभावना उतनी ही ज्यादा होती है। जैसा कि मैंने बताया है इस ईयर के स्टार्टिंग में कि मैं भी बास्केट ट्रेड कर रहा हूं और आगे भी करूंगा, और जो भी इसका रिजल्ट होगा आप तक बताऊंगा। तो आने वाले वक्त में वेट कीजिए, मेरे मैं भी अपनी बास्केट का टोटल रिजल्ट आप लोगों को बताऊंगा, बीच बीच में मैंने बताया भी है। और आप लोग में जो भी बास्केट कर रहे हैं हमारे साथ, वो लोग भी अपना रिजल्ट बताते रहिए और कमेंट करके भी बताते रहिए कि क्या हो रहा है, और मुझे यकीन है कि ये काम कर रहा होगा। तो आप लोगों में से जो लोग भी परेशान हैं, बास्केट कीजिए। अब उसका एक उदाहरण देखिए बास्केट का। आज से करीब तीन महीने पहले की बात है, मैंने एक बास्केट बनाई थी, उसका पांच परसेंट का एसएल खा गया था, बट मैंने उसके सारे stock को होल्ड किया था, मैं निकला नहीं। और जैसा जैसे प्रॉफिट में आता गया मैंने बुक किया। उसी में से आप आएंगे, एक stock था ये टीआई इंडिया करके था, तो उसने भी क्या किया कि आज वो छह परसेंट प्रॉफिट में आ गया। थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास मैंने लिया था इसी कैंडल पे, और यहाँ से पूंछ बनाकर थर्टी फाइव हंड्रेड से नीचे आ गया था। पर मुझे चार्ट बिल्कुल बढ़िया लगा, फ्लैट लगा, company अच्छी थी और आज वो ऊपर आ गया। तो ये मतलब बताता है कि बास्केट इतनी पावरफुल है कि आपको लॉस नहीं होने देगा। लेकिन अगर यहाँ option होती तो हमारे पास ज्यादा option फिर नहीं बच पाता, तो पैसा प्रॉफिट में आ गया। ठीक है, तो आप लोगों में से भी जो लोग नए हो या पुराने हो, संघर्ष करो, बास्केट की ओर बढ़िए। ये, ये ऐसा नहीं है कि आपके पास बास्केट करने के लिए बहुत बड़ी पैसे की जरूरत पड़ेगी। अगर मार्केट में आप इंटर करना चाहते हैं और सच में मार्केट को सीखना चाहते हैं तो आपके पास पच्चीस पचास हजार रुपये भी हैं, तो उससे भी आप इनिशियल स्टार्ट कर सकते हैं सीखने के लिए। और ये मार्केट को सीखने का सबसे अच्छा तरीका है जिसमें आपका रिस्क काफी कम है, इमोशन काफी कम है और आपको कहीं ना कहीं सर्वाइव करने का अवसर देता है। तो इन चीजों को समझिए और tecnical की बेसिक टर्म भी अगर आपको पता है तो आप इसको कर सकते हैं। तो इसको समझिए, इसको समझ जब आपको आए कि हाँ मैं सही बता रहा हूं तो फिर आप आगे बढ़ सकते हैं, बट अपने आप को इस ओर लेकर चलिए। अब बात करते हैं ब्रेकआउट ट्रेड के बारे में, और ब्रेकआउट में आज हम बात करेंगे option की ब्रेकआउट, वो भी इंट्राडे की ब्रेकआउट के बारे में। मैं ऐसा क्यों बता रहा हूं कि अभी तो मैंने बास्केट की बात की और option की बात कर रहा हूं, क्योंकि मेरे मना करने से दुनिया नहीं बदलने वाली है, लोग मानने वाले हैं नहीं, तो मैं समझता हूं कि कुछ ऐसी चीजें बताओ जो उनका कुछ भला हो। ब्रेकआउट ट्रेड ऐसी चीज है कि जिसको हम हर एक जगह पे कर सकते हैं। आप investment के लिए भी इसका यूज कर सकते हैं, आप इंट्राडे के लिए यूज कर सकते हैं, आप कैश में यूज कर सकते हैं, आप क्रूड में, गोल्ड में, हर जगह इसका यूज कर सकते हैं, एवरीवेयर। लेकिन सबका यूज करने का तरीका जो इसका होता है वो बदल जाता है। आप इसे पोजिशनल भी कर सकते हैं, आप इसे option में पोजिशनल कर सकते हैं, सेलिंग के लिए भी कर सकते हैं, बाइंग के लिए भी कर सकते हैं। मतलब जो भी आप ट्रेड करते हो उसमें आप ब्रेकआउट का यूज कर सकते हो। शर्त है कि आपको ब्रेकआउट पहचानने आना चाहिए। अगर आपको ब्रेकआउट पहचानने नहीं आता है तो शुरुआती चरण में थोड़ी सी आपको परेशानी दे सकती है। ब्रेकआउट हम आज option में सीखने का प्रयास करेंगे, खास करके एक्सपायरी जो होती है, Expiry Day की option को हम सीखने का प्रयास करेंगे। और चूंकि अब पांचों दिन एक्सपायरी होता है, जैसा आपको पता है कि मंडे को मिड कैप की होती है, ट्यूसडे को फिन निफ्टी की होती है, वेडनेसडे को बैंक निफ्टी की है, थर्सडे को निफ्टी की है और फ्राइडे को सेंसेक्स की है। तो पांचों दिन हमारे पास एक्सपायरी होता है। तो हम इसका यूज जिसका भी एक्सपायरी होगा उस दिन उस एक्सपायरी पे इस ब्रेकआउट ट्रेड का यूज करने का प्रयास करेंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि जब आप option की खरीदारी करते हैं तो उसकी प्रीमियम लॉस होने लगती है। समटाइम हम सीईपी दोनों बाइंग करते हैं तो दोनों के प्रीमियम लॉस हो जाती है। समटाइम हम वन साइड करते हैं तो मार्केट पलट जाता है और हमें लॉस हो जाता है। और ये option वालों को क्या हाल है कि तीन चार दिन कमाते हैं, पांचवें दिन जीएसटी के साथ मार्केट को वापस कर देते हैं। तो ये बड़ा बुरा अनुभव रहता है। कैसे किया जाए? तो मैं आपको बताता हूं कि एक्सपायरी के दिन जो होती है वो option में मोमेंटम सबसे ज्यादा होती है, मोमेंटम सबसे ज्यादा होती है। अगर आप बायर के हिसाब से देखें तो जो जिस चीज में मोमेंटम होगी बायर को फायदा होगा, रेंज बाउंड रहेगी तो बायर को फायदा नहीं होगा। साथ ही साथ प्रीमियम काफी कम होता है एक्सपायरी के दिन, तो लूज करने की जो संभावनाएं होती है वो भी काफी कम होती है, ठीक है। और कम पैसा भी लगाकर एक बड़ा पैसा उसमें बन जाता है अगर आपने ब्रेकआउट ट्रेड को सही तरीके से पकड़ा है तो। आप देख सकते हैं कि मैंने पिछले तीन चार ब्रेकआउट के बारे में अपडेट किया है कि देखो यहां से ब्रेकआउट हो सकती है, और उसका जो भी परिणाम हुआ है आप लोग उसको देख रहे हैं, उसको समझने का प्रयास कर रहे हैं और सीखने का भी प्रयास कर रहे हैं। और इसी प्रकार सीखते रहिए, जब आप सीख जाएंगे तो कहीं ना कहीं उसका काम करेगा। तो ब्रेकआउट एक्चुअल में होता क्या है पहले इसको समझिए। कुछ लोग में हो सकते हैं आप में नए हो, इन्हें नहीं पता हो कि ब्रेकआउट किसे कहते हैं। तो ब्रेकआउट कहा जाता है कि कोई ऐसा प्राइस जहां पे प्राइस को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा हो, ऐसा प्राइस जहां प्राइस को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा हो और वो रेजिस्टेंस करके प्राइस नीचे गिर गया हो, और वो प्राइस दोबारा उस लेवल के पास जब जाता है और उसको ब्रेक करके उसके ऊपर आता है तो काफी बड़ी मोमेंटम आती है option के केस में। लेकिन यहाँ जो ब्रेकआउट है वो option में होनी चाहिए, ना कि फ्यूचर में होनी चाहिए, ना कि स्पॉट में होनी चाहिए। रीजन क्या है कि option में ब्रेकआउट तभी होगा, एक बार जो option ऊपर गया और फिर गिर गया तो दोबारा उस लेवल को क्रॉस करने के लिए स्पॉट और फ्यूचर को और ऊपर ऊपरी लेवल पे जाना होगा। जैसे कि यूँ समझो, मान लो हमारी बैंक निफ्टी 44,000 पे चल रही है, ठीक है, इसकी जो बैंक निफ्टी की फ्यूचर जो है 44,100 पे चल रही है और बैंक निफ्टी 44,100 की जो सी है, कॉल option है, उसकी प्राइस सौ रुपए है, ठीक है। अब क्या हुआ कि ये 4400 से बैंक निफ्टी नीचे गिर जाती है और ये आ जाती है 43,800 तक गिर के 200 पॉइंट की करेक्शन हो जाती है। एक्सपायरी के दिन की मैं बात कर रहा हूं, और फिर से ये ऊपर आती है कुछ मिनट, आधे घंटे बाद, 45 मिनट बाद फिर से 4400 पे आ जाती है। तो ऑफ कोर्स इसकी प्रीमियम भी गलेगी और ये गिर के आ जाएगी 65 या 60 के लेवल तक आ जाएगी, forty point forty five point तो आराम से प्रीमियम गल जाएगा। तो जब दोबारा ये ऊपर 44 पे आएगा तो आप ये पाएंगे कि option की यही सबसे खास बिहेवियर है जो इसके कॉम्प्लेक्स बनाती है कि ये अपने इस प्राइस को प्राप्त नहीं कर पाएगा, ये कुछ प्रीमियम को खो देगा। और वो जोन हो सकता है कि 85 हो, 90 हो, मतलब 10 से 15 रुपए अपने प्रीमियम को एक खत्म कर लेगा इसी प्राइस पे आने के बाद। तो ब्रे-, ब्रेकआउट ट्रेड इसी पे आधारित है और मैंने इस पर रिसर्च किया है और कर रहा हूं, और भी इसमें मैं ढूंढने का प्रयास कर रहा हूं, क्योंकि मेरी नेचर है कि मैं कुछ ना कुछ आर एन डी करता रहता हूं और मेरी प्रयास है कि उसमें कुछ चीजें ढूंढूं। ट्रेड आप जिस सेगमेंट में करो, हर में गांधी जी ही आने हैं, आपको जिसमें दिल करता है कैश में करो, बास्केट में करो, कमोडिटीज में करो, आपकी इच्छा है, लेकिन कोई एक सेगमेंट में अपने आप को मास्टर बनाओ। यही trading का रूल है और पैसा घर आना चाहिए, ठीक है। trading का दूसरा नियम है, बाकी चीजें आप सीखने के लिए करते रहो, आप भी कर सकते हैं। तो जब ये इस लेवल पे प्राप्त करता है तो ये यहां नहीं आया, तो मतलब अब दोबारा 100 आने के लिए इस प्राइस को जाना होगा 4460 या 4480, मतलब दोबारा इस प्राइस को आने के लिए उसके पहले ही stock स्पॉट में भी ब्रेकआउट हो चुकी होगी और फ्यूचर में भी ब्रेकआउट हो चुकी होगी, मतलब डबल कंफर्मेशन हो जाएगा तभी हमारी option में ब्रेकआउट होगी। इसीलिए एक्सपायरी के दिन ब्रेकआउट ट्रेड के लिए हम option का यूज करते हैं, ना कि स्पॉट और फ्यूचर का करते हैं। हम एसएल के लिए उनका यूज करते हैं, बट ट्रेड के लिए हम इनका यूज करते हैं। क्लियर है? तो अब आप समझिए एक चीज को यहाँ पे बड़ा ही सिंपल तरीके से।
मैं आपको समझाता हूं कि ब्रेकआउट होता क्या है। मान लो कि कोई option है जो ऐसे ऊपर गया और फिर से ऐसे नीचे आकर ऐसे गिरने लगा, ठीक है, फिर ऐसे चलने लगा और एक्सपायरी का दिन है, तो जो ये सबसे हाई लेवल बना रखा है option ने अपना, सबसे जो ऊपरी लेवल है, मान लो 120 का लेवल है, ये चल रहा है 70 का लेवल और option आपकी चल रही है 30 पे, तो ये जो सबसे हाई लेवल है ये इस एरिया के ऊपरी जो भाग है वो ब्रेकआउट होता है, वो इसको हम लोग ब्रेकआउट जोन भी कहते हैं। अब इसको हम ब्रेकआउट जोन क्यों कहते हैं? क्योंकि प्राइस यहां पे जाके इसको रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा और गिर गया, तो यहां से जब ये गिर के आया है और दोबारा जब इसी प्राइस को ब्रेक करेगा तो दो घटनाएं एक साथ होगी। पहला कि स्पॉट बहुत पहले ब्रेकआउट ले चुका होगा और दूसरा कि option भी ब्रेकआउट ले, लेने जा रही है। तो option जैसे ही इसके ऊपर निकलेगा वो तेजी से ऊपर निकलने का प्रयास करेगा और वो प्रयास काफी फास्ट होगी, मतलब उसका टाइम है कि विद इन थर्टी मिनट के अंदर ही वो अपने प्राइस को डबल करने का भी प्रयास कर लेता है। और जो छोटे option होते हैं पांच रुपए दस रुपए वाले, वो अपने प्राइस से चार पांच गुना भी हो जाते हैं। तो इस ब्रेकआउट रेट के आधार पर हम छोटे वाले में भी वहां रिस्क लिया जा सकता है। लेकिन इसके पहले आप लोग को कोई भी trading करने से पहले इसको दस बार जांच करना है, लाइव मार्केट में टेस्ट करनी है, खूब समझना है, खूब सीखना है और जब समझ में आए कि ये सही है तभी आगे बढ़ना है, नहीं तो कह देना है बाकी सब Moh Maya है, इसको आगे बढ़ जाना है, ठीक है। तो ये देखने को मिलता है। अब इसका एक और फायदा है कि जो option के बायर होते हैं या सेलर होते हैं उनके लिए दुविधाएं होती हैं एक्सपायरी के दिन दोनों के लिए। मैं इसलिए बता रहा हूं कि अब बीस दिन एक्सपायरी होती है मंथ, है ना। तो सेलर और बायर के लिए बहुत दुविधाएं होती हैं। बायर के लिए दुविधा होती है कि मार्केट रेंज बाउंड रहेगी तो उनकी प्रीमियम गल जाएगी, कॉल के भी पुट के भी, अगर वो कॉल पुट बाइंग करे तो दोनों के प्रीमियम गल जाएंगे। सेलर के लिए दुविधा होती है कि वो कॉल पुट की शॉर्ट सेल कर दें, दो दो रुपए चार चार रुपए वाले option है स्टैंडल को स्ट्रैंगल को, और गलती से ब्रेकआउट हो गया, उन्हें पता नहीं है इसके बारे में, तो उनकी दो रुपए की चीज पचास सौ चली जाती है, वो बड़ा परेशान हो जाते हैं, उनका हार्ट बीट बढ़ जाता है। अगर पैसे नहीं रहे तो मैनेज ना कर पाए तो बहुत बड़ा लॉस भी हो सकता है। तो अब क्या है कि ये ब्रेकआउट से उन दोनों को फायदा है, सेलर को भी बायर को भी। आप इसका मल्टीपल यूज कर सकते हैं। मैंने पहले ही बताया कि इसका बहुत सारे यूजेज हैं। मैं आपको सिर्फ एक्सपायरी के दिन कैसे बाइंग करनी है वो मैं बता रहा हूं, आप इसको देखेंगे। तो हम क्या करते हैं कि इसके लेवल के ऊपर एक बाइंग ऑर्डर अपनी लगाकर छोड़ देते हैं। जो भी क्वांटिटी लेनी हो, दो लॉट, दस लॉट, पचास लॉट, सौ लॉट, हम बाइंग ऑर्डर लगाकर छोड़ देते हैं और छोड़ने के बाद आराम से बैठ जाते हैं। अब क्या होता है कि जिस कैंडल से ये ब्रेकआउट करेगा वो काफी बड़ी होनी चाहिए, लंबी होनी चाहिए, उसका लो हमारा एसएल की ओर काम करता है।
ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ये जरूर ध्यान रखिएगा। अब ब्रेकआउट होगा तो काफी तेजी से निकलने का प्रयास करेगा। चलिए मैं इसको आपको दिखाने का प्रयास करता हूं। जैसे आज की ही घटना को लिया जाए तो स्क्रीन दिख रहा हो आपको, टेन मिनट की चार्ट है। आज आप देखेंगे कि ए लेवल 107 के पास 43,500 की हाई थी, 106 की, ठीक है, 106 की हाई थी। क्लियर है? और आपको मैंने एक चीज कहा था कि 10:40 के बाद आज देखना है, जो हमने अपडेट किया था। क्यों कहा था? क्योंकि रीजन क्या था कि मैंने देखा क्या कि ये मॉर्निंग में कभी भी इस प्रकार से एक रेंज में ओपनिंग हो जाती है, रेंज में ओपनिंग हो जाती है। तो देखिए यहाँ एक फ्लैट है और जस्ट इसके पास छोटी सी गैप डाउन करके ग्रीन डोजी टाइप की एक, अ, स्पिनिंग टॉप जैसी बना दी है। तो एक जब भी ऐसा हो जाता है तो हमारा जो कोशिश होता है कि हम हमेशा 10:30 के बाद ही कोई भी ब्रेकआउट ट्रेड करें, अन्यथा वो ट्रैप कर लेगा। अब कैसे ट्रैप कर लेगा कि इस हाई के ऊपर अगर हम कोई ऑर्डर लगाते, ऊपर जाता, बुक ना करते, फिर से नीचे, तो हमें कहीं ना कहीं वो ट्रैप करता। तो ट्रैपिंग से बचने के लिए जब भी ऐसी कंडीशन बने कि इसके आसपास ओपनिंग हो, जहां पे क्लोजिंग प्राइस है उसी के आसपास ओपनिंग होती है। जैसे कि इसकी क्लोजिंग प्राइस क्या है, 51 की क्या है ना, और ओपनिंग प्राइस क्या है यहाँ पे देखेंगे उस कैंडल की लगभग 41 के आसपास क्लोज हो रही है, तो मात्र 5 टू 10 पॉइंट की है, जबकि ये 5 टू 10 पॉइंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि चूंकि एक्सपायरी के दिन ओपनिंग हो रही है तो इसको 50% कम से कम करेक्ट कर जाना चाहिए इसकी कैंडल की क्लोजिंग, क्योंकि ओटीएम भी है, ये भी ध्यान रखना है। तो इसको कम से कम 50% जाना है, 40% जाना है। ये 5-10 पॉइंट जा रहा है तो कुछ तो गड़बड़ है, इसको 20-25 पॉइंट डाउन हो जाना था इसको, तो मानते कि वैलिड है, अब दोबारा ब्रेकआउट लेगा तो काम करेगा। लेकिन ये इससे मात्र 10 पॉइंट किया तो ये डाउट करवाता है कि नहीं भाई कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे उस केस में, हम वेट करेंगे प्रीमियम गलने का, क्योंकि हम जब एक घंटे समय देंगे तो प्रीमियम जो होगा एक्सपायरी के दिन का काफी गल जाएगा। तो जब प्रीमियम गल के ब्रेकआउट होगा तो काफी अच्छा होगा। अब क्या हुआ कि 10:25 में ये हाई लगा दिया, तो हम क्या करेंगे कि सिंपली उस हाई को मार्क कर लेंगे, ऐसे करके मार्क कर लिया, और इसके ऊपर 2-3 पॉइंट एक सौ, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह के पास हम बाइंग ऑर्डर प्लेस करके रख देंगे। जैसा कि बाइंग ऑर्डर प्लेस करना आप लोगों को आता होगा, मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को बाइंग और सेलिंग नहीं आती है। अगर बाइंग नहीं करना आता है option में कि कैसे ऑर्डर, तो फिर तो मुझे लगता है कि अभी ट्रेड नहीं करनी चाहिए। आई होप सो आता हो, नहीं आएगा तो फिर कमेंट कीजिएगा तो मैं फिर वो भी बता दूंगा कि बाइंग कैसे करनी है, बट आई होप सो कि आपको आता हो। तो इसके ऊपर हम बाइंग ऑर्डर लगाकर छोड़ देंगे। और मैंने बताया था कि एसएल क्या होता है, जो ब्रेकआउट कैंडल है उसके लो के नीचे। अब आप देखे हो कि 10 चालीस के बाद हमने अपडेट किया था, तो दस पैंतीस, दस चालीस के बाद आपको कहीं ना कहीं इस एरिया में मालूम चला कि ब्रेकआउट जोन ये है, हमें इसके ऊपर लगानी है। आप लगाते हैं और आप देखेंगे एक लंबी सी बड़ी सी कैंडल बनती है और ये ब्रेकआउट करते हुए इस प्राइस को सीधा एक सौ नवासी, वन एट नाइन तक चली जाती है। जैसे ही ये इसको ब्रेकआउट किया आपको अच्छी खासी प्रॉफिट दिख जाएगी, ये लो के नीचे से हो गया। अब आपको प्रॉफिट बुक करना है करो, और आप देखोगे कि मैंने क्या कहा, डबल हो जानी चाहिए। तो ब्रेकआउट एक सौ दस ग्यारह पे हुआ, हाई कहाँ पे लगा दिया इसने, हाई लगा दिया तीन सौ तेरह का, तो डबल से ज्यादा हो चुका है। तो ये एक ब्रेकआउट किया और तो ये डबल से ज्यादा ये प्राइस को कर देता है जनरली। लेकिन हम डबल तक पिछली बार भी देखे होंगे कि निफ्टी में तीस रुपए का 88 तक चला गया था, बट हम लोग काफी फास्ट निकलते हैं। तो अगर आप लोग यहाँ कहीं ऑर्डर लगाते हैं तो प्रयास कीजिए कि पचास साठ सत्तर पॉइंट अस्सी पॉइंट मिला तो तुरंत लेके पहले भाग गए और फिर ऊपर सस्टेन किया तो दोबारा आपको लेना है तो लीजिए, लेकिन या आधे को बुक कर लीजिए, आधे को राइड कीजिए। जान बचे लाखों पाए option से, बात को समझिए, पैसा आने से मतलब है, काफी फास्ट आती है। आप देखेंगे दस बीस तीस तीस मिनट का काम खत्म हो गया। तो आप लोग इसको जब भी देखोगे इस ब्रेकआउट ट्रेड को तो ये काम कर जाता है। इसका सबसे बड़ा फायदा है कि रेंज बाउंड मार्केट से आपको बचाता है। रेंज बाउंड में option की प्रीमियम गलती है, साथ ही अगर आप option के सेलर हो स्ट्रैडल वगैरह के, तो वहां भी आपको कहीं ना कहीं ये बचाता है। ये आपको बता देगा कि कहां से ब्रेकआउट हो सकता है, कहां हमारा एसएल होना चाहिए, कैसे निकलनी चाहिए। बायर जो खास करके इंट्राडे trading करते हैं या स्कैल्पिंग करते हैं कुछ भी, तो उनके लिए काफी अच्छा इफेक्टिव हो सकता है। एक बार इसको देखिए, इसको अपने स्तर से बैक टेस्ट कीजिए, जितनी मर्जी उतनी कर लीजिए। और इसको करने के आठ दस तरीके हैं पोजिशनल में सब जगह पर, लेकिन सब में करने का तरीका अलग अलग है, याद रखिएगा, यही तरीका नहीं है। तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि आप समझें और अपना पैसा बचाएं। और ये कम कैपिटल में भी जिनके पास छोटे छोटे कैपिटल हैं और option को सीखना चाहते हैं बाजार में, पांच हजार दस हजार रुपए हैं, तो वो भी दो सौ चार सौ रुपए के प्रीमियम वाले, पांच सौ रुपए प्रीमियम वाले को यहाँ पे देख सकते हैं ब्रेकआउट के लिए, क्योंकि वहां रिस्क काफी कम होता है, रिवार्ड बड़ा होता है और फेल होने की संभावना भी काफी कम होती है। और हमारे पास एक एसएल तो होता ही है, जैसे कि आप देखेंगे एक सौ दस पे हमारी बारह पे ब्रेकआउट होती है तो हमारी एसएल 73 की है, तो एसएल भी हमारे पास एक होता है ऑफकोर्स, तो जिसके कारण डरने की कोई बात नहीं होती है, हीरो जीरो वाली बात ही नहीं है। अब आप यहाँ पे आएंगे कि ब्रेकआउट रेट जिस टाइमिंग पे यहाँ पे कर गया, तो जैसे कि ग्यारह पैंतालीस पे कर गया, तो हम ग्यारह पैंतालीस पे छो-, छोटे वाले option हैं पांच रुपए सात रुपए वाले, अगर उन पे फोकस करें तो अपने प्राइस से तीन चार गुना हो जाते हैं, क्योंकि जब मोमेंटम आएगी तीस मिनट तक तो उनकी प्रीमियम भी नहीं गलनी है। क्लियर है? तो आप आइए यहाँ पे, अब आप देखिए ग्यारह पैंतालीस से है, है ना, ये कितने पे हुआ, पांच रुपए पे, कौन सी फोर्टी थ्री है।
थाउज़ेंड वाले। और पाँच से क्या हाई लग गया? ट्वेंटी वन तो लगभग चार गुना हो गए, है ना? तीन सौ परसेंट के आसपास। तो छोटे वाले परसेंटेज भाई ज़्यादा बढ़ते हैं, ये भी प्रमाणित होता है इससे। तो उसको मल्टीपल यूजेस किया जा सकता है अलग अलग तरीके से। मैं इस पे ज़्यादा डिटेल नहीं बताऊँगा, नहीं तो रिटेलर उधर कूदेंगे, हमें नहीं इस पे जंप लगवानी है। आप सीखने के लिए कीजिए, इसको समझिए, क्योंकि अगर बाज़ार में पैसा बचाना ही पैसा कमाना है, इस बात को समझिए तो हम जब जिधर पंटर है, जिधर मार्केट का मोमेंटम है, उधर ही हमारी गाड़ी चलेगी। मोमेंटम नहीं तो हम चलाएँगे ही नहीं। आप ऑर्डर लगा के घर में कॉफ़ी पी रहे हैं, घूम रहे हैं दोस्तों के साथ, टाइम दे रहे हैं, ब्रेकआउट हुआ पैसा बन जाएगा, नहीं ब्रेकआउट होगा नहीं बनेगा, बात खत्म, है ना। इस बात का ध्यान रखिएगा, इसको देखिए, समझिए, पीस ऑफ़ माइंड है इसमें। इसे हम लोग इक्विटी में भी कर सकते हैं, कमोडिटीज में भी कर सकते हैं, कहीं पे भी कर सकते हैं, पोजिशनल कर सकते हैं। इंट्राडे कैसे करनी है, खासकर option में एक्सपायरी के दिन, उसका हमने आपसे डिस्कस किया है। इसको आठ दस तरीके से किया जा सकता है, उसका एक तरीका मैंने आपके सामने उदाहरण रखा है। आपको जितनी इच्छा है इसमें बैक टेस्ट करके देखिए, काफी मजा आएगा, आपकी trading स्किल को चेंज करेगा और कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा ट्रेडर बनाने में इसका योगदान रहेगा, ठीक है। बट नए ट्रेडर जो बाजार में आते हैं, अगर option की दुनिया में एंटर करनी है तो ब्रेकआउट ट्रेड को पहले देखिए, थोड़ा थोड़ा सा सीखने का प्रयास कीजिए, बास्केट को कीजिए, बास्केट में आप पीस ऑफ़ माइंड रहेंगे, बास्केट में पैसा भी बनेगा, ज्यादा परेशानी भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। और खुद के रिसर्च पे कीजिए, किसी के बताने पे, किसी के कहने पे नहीं सुनना है, ठीक है ना। यू आर द बेस्ट, आपसे बेस्ट कोई नहीं है बाजार में, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसको देखिए, समझिए। और इसी के साथ हम अब आज की सेवा समाप्त करते हैं। और मुझे आशा है कि आगे से जब हम ब्रेकआउट शब्द का इस्तेमाल करेंगे या ब्रेकआउट लेवल का इस्तेमाल, तो आपको समझ में आएगा और आप चार्ट लगाकर वहां देखोगे वहां क्या हुआ था, और कहीं ना कहीं आप उसका फायदा उठाएंगे अपने स्किल से, अपनी नॉलेज से, और कुछ ना कुछ तो अच्छा होगा ही। अब चलिए, अब आते हैं फिजिकल क्लास हमारी एक दो दिसंबर को होगी और वो आप लोगों के लिए मैं अरेंज करता हूँ और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, सारा अरेंजमेंट हमारे तरफ से होती है और हमेशा वो होता रहता है। इसमें मैं प्रयास करता हूँ कि आप लोगों को कुछ बताऊँ, पढ़ाऊँ। और पंद्रह नवंबर को भी थी, काफ़ी लोग आप लोग आए थे और जो आए होंगे मुझे आशा है कि उनको कुछ ना कुछ तो फायदा जरूर हुआ होगा, है ना। तो चलिए फिर मिलते हैं, और जब भी हमारी लगेगी कि अब यहाँ पे कुछ और बतानी चाहिए तो मैं फिर बताने का प्रयास करूंगा। और इसको इस प्रकार प्रैक्टिस कीजिए एक आध महीने और मुझे रिपोर्ट कार्ड दीजिए। और बास्केट से जो लोग पैसा बना रहे हैं एक बार कमेंट में डालिए, ताकि बास्केट पे हम और भी वीडियो आपके लिए लाने का प्रयत्न करेंगे, ठीक है। धन्यवाद। तो चलिए फिर मिलते हैं ब्रेकआउट के साथ, करवाते हैं कल निफ्टी को ब्रेकआउट। Thank you.